नमस्कार, रोजगार दैनिक समाचार में आप सभी का स्वागत है। इस बार नौ माह में पीसीएस का रिजल्ट देने की तैयारी है। पीसीएस 2022 के मुकाबले 2023 में अभ्यर्थियों की संख्या कम हुई है। ये स्क्रीन पर एक रिपोर्ट है। महिला शिक्षक की बहाली का फैसला हाई कोर्ट ने सही ठहराया और 2009 में शिक्षा निदेशालय ने छठा वेतन लागू करने का आदेश भी दिया। यहाँ पर देख सकते हैं आईएएस की तैयारी करने वालों ने पीसीएस से कर लिया किनारा और पीसीएस 2023 में घटी आवेदनों की संख्या। सीयूटी आवेदक सीयूटी से पहले भी करें आवेदन, यानी कि आईपीयू में दाखिले के लिए पहली प्राथमिकता सीईटी को मिलेगी। दाखिले के लिए 30 अप्रैल तक आवेदन किया जा सकता है। यहाँ पर एक बड़ी खबर है अग्निवीर में प्रवेश परीक्षा को लेकर। आपको बता दें कि अग्निवीर भर्ती के लिए पहली बार ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा शुरू हो गई है। 17 अप्रैल से शुरू हुई साझा परीक्षा 26 अप्रैल तक चलेगी और एक सौ छिहत्तर शहरों में 375 केंद्रों पर ये प्रक्रिया शुरू है। अगली खबर की बात करें तो एक बड़ी खबर है आरक्षण को लेकर, और यहाँ पर आरक्षण की 50 परसेंट सीमा खत्म हो, राहुल गांधी यहाँ पर एक बड़ी बयान दे चुके हैं। राहुल गांधी जी ने सोमवार को कहा कि देश में हर साल दस दस साल पर होने वाली जनगणना जल्द कराई जाए और साथ ही व्यापक रूप से जाति आधारित जनगणना को इसका अभिन्न हिस्सा मानते हुए आरक्षण की 50 प्रतिशत सीमा को खत्म किया जाए। एक बड़ी खबर है आईईआरटी के डिप्लोमा कोर्सों में तीन जून तक आवेदन कर सकते हैं और डिप्लोमा मैनेजमेंट और पीडीसीए पाठ्यक्रम में 30 जून और 3 जुलाई तक होगी प्रवेश परीक्षा, ये आप देख सकते हैं। इन कोर्सों में आवेदन कर सकते हैं। साथ में एक बड़ी खबर है सीएपीएफ सिपाही भर्ती की फाइनल आंसर की जारी हो चुकी है। आप अगर देखना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। दूसरी सबसे बड़ी खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है आपके स्क्रीन पर, निदेशालय की ओर मिली 110 चयनितों की सूची, जिसमें शिक्षा निदेशालय उत्तर प्रदेश शामिल है और असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर नियुक्त हुए हैं। यहाँ पर एक बड़ी खबर आपके लिए, संस्कृत विद्यालय में विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति को बजट आवंटित हैं और प्रस्ताव पर शासन ने 10 करोड़ रुपए जारी किए हैं। वितरण के लिए तैयारी की जा रही है रणनीति और आपको स्कॉलरशिप जल्द ही मिल जाएगा। दूसरी वहीं पर खबर निकल कर आ रही है कि पदों की संख्या घटने से कम आए आवेदन और पीसीएस 2023 में एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती के लिए 10 अप्रैल तक लिया गया था आवेदन। प्रवासी कामगारों को राशन का कार्ड देने से या फिर राशन देने से मना नहीं कर सकती सरकार, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। वहीं पर 25 अप्रैल से किया जाएगा भर्ती प्रक्रिया और प्रमाण पत्रों का जो परीक्षण, ये देख सकते हैं सहायक सांख्यिकी अधिकारी के सहायक शोध अधिकारी के पदों पर चल रही भर्ती प्रक्रिया में क्रम अर्हता अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र परीक्षण 25 अप्रैल से किया जाएगा।
दूसरी सबसे बड़ी खबर है, राज्य विश्वविद्यालय में बी फार्मा की पढ़ाई सबसे महंगी हो चुकी है। पहली बार जमा करने होंगे पचपन हज़ार चार सौ रुपये प्रति सेमेस्टर और पैंतालीस हज़ार रुपये ट्यूशन शुल्क भी शामिल हैं। वीडियो के एंड में ये रही आपके लिए इंपॉर्टेंट कुछ खबरें। अगर आप ऐसी खबर देखना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, साथ में वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। डीएयू में युवा आवेदन कर सकते हैं पैंसठ पदों के लिए। ये स्क्रीन पर पूरी जानकारी आपको देखने को मिल रही है। वहीं पर साथ में एनएचपीसी में लिमिटेड में 45 पद हैं, आवेदन करना चाहते हैं तो आप यहां से आवेदन कर सकते हैं। साथ में अगर यहां पर बात करें सेल में दो सौ उनतालीस पदों पर भर्तियां निकली हुई हैं, अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सो आज की बुलेटिन यहीं पर समाप्त होती है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।